ऑनलाइन गेमिंग पर 28 प्रतिशत जीएसटी लगाने से ऑनलाइन गेमर्स बड़ी मात्रा में नाराज हो चुके हैं। उनका कहना है कि कैसीनो और घोड़े के दौड़ को ऑनलाइन गेमिंग की श्रेणी में लाया गया है, जिसके चलते इंडियन गेमर्स युनाइटेड के तत्वाधान से nagpur स्थित RBI चौक पर ऑनलाइन गेमर्स द्वारा इस नीति के निर्माताओं के खिलाफ आंदोलन किया गया। इस समय शांतिपूर्ण तरीके से घोषणाएं और बैनर दिखाकर निषेध व्यक्त किया गया।
दरअसल ऑनलाइन गेमर्स ने ऑनलाइन गेम पर जीएसटी लगाने के कारण चिंता जताई है कि ऑनलाइन गेम तेजी से युवाओं के लिए अपनी खाली समय में पैसा बनाने और गिग अर्थव्यवस्था का हिस्सा बनने के लिए अपने गेमिंग कौशल का उपयोग करने के विकल्प के रूप में उभर रहे हैं। अब इन गेमर्स को चिंता है कि 28% पर ऑनलाइन गेम पर जीएसटी की अव्यवहारिक दर इससे बढ़ते उद्योग को समय से पहले ही खत्म कर देगी और ऑनलाइन गेमर्स की उभरती तादाद भी समाप्त हो जाएगी। 11 जुलाई 2023 को हुई जीएसटी काउंसिलिंग की 50वीं बैठक में ऑनलाइन गेमिंग पर 28% जीएसटी लगाने का प्रस्ताव किया गया था, जिसमें कैसीनो और हॉर्स रेस भी शामिल है। वर्तमान में ऑनलाइन गेमिंग कंपनियां सरकार को सकल गेमिंग राजस्व यानी जीजीआर या प्लेटफॉर्म शुल्क पर लगाए गए 18% जीएसटी का भुगतान करती है। वर्तमान जीएसटी व्यवस्था कौशल्य के खेल और मौके के खेल के आधार पर ऑनलाइन गेम में अंतर करती है, जिसे इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी MEITVI द्वारा उद्योग के लिए अपने मसौदा विनियम में भी समर्थ दिया जा रहा है। इसके अलावा जीतने वाली राशि पर 30% टीडीएस काटा भी जाता है। इन सभी कारण से नाराज होकर आंदोलनकारियों ने RBI चौक पर आंदोलन किया। ऑनलाइन गेम की बढ़ती पसंद के कारण विद्यार्जन करने वाले छात्र इस चक्रव्यूह में फंसते जा रहे हैं, जहां आज ऑनलाइन गेम के समर्थन में आंदोलन भी कर रहे हैं। इसी बीच सवाल उपस्थित होता है कि क्या बस जीएसटी लगाने से ऑनलाइन गेमिंग को नकेल कसी जाएगी, क्या फिर सरकार इस ओर कड़े कदम उठाएगी? कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।